नमस्कार दोस्तों, आज का बाय एंड सेल कॉल है। ये सारे जो ब्रोकरेज देते हैं उनका रिपोर्ट है। पहला है Saregama Saregama का बाय रेटिंग बाय रेटिंग आया है JM financial से। चार सौ पचास रुपये का टारगेट दिया इन्होंने, तीन सौ चौहत्तर रुपये करंट प्राइस है। तो इसमें पोटेंशियल अपसाइड जो है बीस परसेंट का दिखता है कंपनी को। नेक्स्ट है HCL टेक्नोलॉजी, जिसका इन्होंने HDFC Securities ने ग्यारह सौ पच्चीस का टारगेट दिया है, नौ सौ अस्सी रुपये का करीब करंट प्राइस है, करीब करीब फोर्टीन परसेंट का अपसाइड है। विप्रो विप्रो को ऊपर चार सौ साठ रुपये का उन्होंने टारगेट दिया है, तीन सौ बेरासी रुपये का HDFC Securities ने करंट प्राइस बताया है और इन्होंने बीस परसेंट का पोटेंशियल अपसाइड देखा है। नेक्स्ट है Axis Bank, जिसने नौ सौ पचहत्तर रुपये का इन्होंने टारगेट दिया है, आठ सौ बारह रुपये का करंट प्राइस है। ICICI Securities ने इसके बारे में इसका नव उन बीस परसेंट का करीब करीब पोटेंशियल अपसाइड बता रहा है। Apollo tyre तीन सौ पैंतीस रुपये का टारगेट दे रहे हैं और दो सौ बहत्तर रुपये करंट, करीब करीब तेईस परसेंट का अपसाइड दिखती है ICICI Direct company Apollo tyre में। नेक्स्ट है Sun Pharma. Sun Pharma के पास एक हज़ार दस का टारगेट आया है, करंट प्राइस नौ सौ चौवालीस है। BNP pariba इसमें करीब करीब सात परसेंट का अपसाइड दिख रही है। और यहाँ पर देखिए HG Infra एक कंपनी है जिसके आठ सौ बीस का उन्होंने टारगेट दिया है, पाँच सौ पैंसठ उसका करंट प्राइस है। और Emkey global को इसमें चौवालीस परसेंट का अपसाइड दिख रहा है, बहुत बढ़िया। Anupam Rasa है, इसमें बाई का कॉल आया है, एक हज़ार सत्तर का इसमें टारगेट है, करंट प्राइस सात सौ अट्ठाईस है। और Nuvama एक काम नाम की कंपनी है जिसमें इसको करीब करीब फोर्टी सिक्स परसेंट का अपसाइड दिख रहा है। तो ये दोनों अपसाइड बहुत ही अच्छे हैं। तो किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करने से अपने अपने एडवाइजर से जरूर बात करें। समय देने के लिए, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।